इन इस वीडियो वी सोल एक्साइज 1.3 ये बुक हमारी गोल पुब्लिकेशन की है गोल बर्दर्स पुब्लिकेशन इस वीडियो में हम इसके questions करेंगे इस exercise के 1.3 ये देखिए हम पहले बात करते है question number 4 की question number for answer to irrational number between 2 and 2.5 अब irrational number हमें पता है क्या होगा 2 और 2.5 के between हमें 2 लिखने हैं तो एक हो जाएगा 2.10, 100, 100, 100, 1 4 टाइम 0, 1 and so on next हो जाएगा 1.20, 100, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 2,4, 0, 2, 5, 0, 2, and so on इसी तरह चलता लाएगा तो यह आगा हमें 2 लिखने हमें 2 लिखने हमें 181, it means यह so on है, तो 1.81 रिपीट हो रहा है, तो 1.81 का बार है, इसको P upon Q में हमें convert हरना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले हम इसको x suppose कर लेंगे, let कर लिया कि x equal to 1.81 का बार, इसको x expand करेंगे, 1.81, 8181 and so on, देकि जितने decimal के बार digit है, जिन पर बार है, उतनी 0 लगा के 1 के सामने, इससे multiply करनी है, दो digit है, तो 100 से multiply, जब हम इसको करेंगे, तो यह decimal यहां से आ जाएगी, 2 digit है, यह नि कि 181.81 181, 8181 and so on, equation number 2 कहेंगे, इस वाली को equation 1 कहेंगे, अब equation 2 में से equation 1 को सब्ट्रेक्ट कर लेंगे, यह है x equal to 1 point देके decimal के, नीचे में decimal लिखना है, इदर है 1.81, 8181, 8181 and so on, equation number 1, इसको हम माइनस करेंगे, तो यह रहेगे, 100 minus 1 कितना 99 x और इदर यह सारे 0, 1 minus 1, 0, 8 यह, तो x आगे, 180 upon 99, यह 9 से divisible है, तो पुकट कर लेंगे, तो यह आगया, 11, 20 upon 11, अब हम करेंगे, question number 11, question के आए कि find the sum of 0.3 का बार and 0.4 बार, तो फेले हम इनको convert कर लेंगे, डेसिबल में, पी अपॉन क्योंकि फॉम में, फिर हम इनको add कर लेंगे, first है हमारा 0.3 का बार, इसको हमने 0.4 का बार, इसको हमने वाई से पोज़ किया, अब इससे हम expand करें, तो यह बना 0.3 3, 3, 3, 3, equation number 1, इसको 10 से multiply करेंगे, तो यह बन जाएगा, 3.3 3, 3, 3, 3, equation number 2, क्योंकि एक ही डिजिट के बाद था, इसमें से वो माइनस कर लें, तो यह 0.3 3, 3, 3, 3, equation 1, जब इसको माइनस करेंगे, तो यह बचेगा 9X, और इदर कितना 3, तो X आजाएगा, 3 upon 9, it means 1 by 3, next है, 0.4 का बार, expand किया है, 0.4444 and so on, equation 1, एक बार 10 से multiply की, तो 4.4444, equation 2, इसमें से माइनस करेंगे, 0.4444, जब इसको सब्ट्रेक्ट करेंगे, तो यह बचेगा 9Y equal to 4, it means y equal to 4 upon 9, अब हमें इनका सम निकालना था, यानि कि 0.3 का बार, plus 0.4 का बार, equal to आगया, यह था 3 upon 9, और यह था 4 upon 9, यह बन गया 437 upon 9, यह इसका answer, तेंक यू,